आज है सोमवार भगवान शिफ का दिन और आज मैं आपके सपने और शिव जी की बात करूंगी आज का शो देखने के बाद आपको पता चल जाएगा आपका कौन सा सपना पूरा होगा कौन सा नहीं आज आपको बताऊंगी शिव जी अगर आपके सपने में आए या फिर शिव जी से जुड़ी कोई चीज आपके सपने में आए तो आप पर कौन सा संकर जो आया हुआ है वो टल जाएगा आज आपके शुब अशुब सपने के बारे में भी बताया जाएगा आपको वो सपना भी बताऊंगी जो पूरा होगा और ये भी जानेंगे कितने वक्त में पूरा होगा साथ ही आपको उस लड़की से मिलवा देंगे जो आप भी बनना चाहेंगे जो सपने में आती है अज सपने की बात हो ही रही है तो मैंने सोचा सोमवार का दिन है शिवजी का दिन है चूना सबसे पहले आपको सपने और शिवजी के कनेक्शन के बारे में बता दू अगर आपके सपने में शिवजी या उनसे कुछ जुड़ी चीजे नजर आती है तो इ समझ लीजिए अच्छा समय शुरू होने वाला है यह प्रॉपर्टी मिलने का भी इशारा है ऐसा होने पर आपको किसी शिव मंदिर में जाकर वहां शिवलिंग पर दूज जड़ाना चाहिए इतना सा चड़ाईए गहां बाकि किसी गरीब को दीजेगा सपने में अगर शिव कर रहे हैं तो यह सपना आपके लिए निश्चती सफलता का संकेत हो सकता है सपने में शिव पार्वती जी को एक साथ देखना अगर आप सपने में शिव जी और पार्वती जी को एक साथ देखते हैं मतलब यह कि नए अफसर आपके दर्वाजे पर दस्तक दे रहे हैं जल् तो जल्दी शादी का संकेत हो सकता है अगर पती पत्नी में लंबे समय से मधभेद हो रहा है तो ये सपना इशारा करता है कि सब कुछ ठीक हो सकता है ये इस ओर संकेत करता है सपने में तांडफ करते वे शिवजी को देखना इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि जब आप ऐसा सपना देखें तो ये जुनून का संकेत है अगर ऐसा सपना आए तो इसका मतलब ये भी है कि आपकी सभी समस्याएं जल्द ही हल होने वाली है और साथ ही आपको financial gains भी होंगे लेकिन थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी सपने में शिवजी का मंदर अगर दिखता है आपको तो इसका क्या मतलब हुआ अगर मंदर दिखता है तो बहुत ही शुप संकेत है यदि आप लंबे समय से किसी बीमारी से जुड़े है या आपको कोई दूसरी परिशानी परिशान कर रही है तो आपको जल्द ही उससे छुटकारा मिलने वाला है सपने में शिवजी का त्रशूल अगर दिखता है तो यह शक्ती का प्रतीक है इसका मतलब आपका ये इस चीज़ का ये मतलब निकालेंगे कि आपका काम की जगा जो भी आप काम कर रहे हैं वहां ग्रेंज होंगे तो शूल का दिखाई देना सभी पीडा और समस्याओं से राहत दिलाने वाला होता है ये भी माना जाता है सपने में शिवजी की तीसरी आँग का दिखना अगर सपने में आप देखते हैं शिवजी की तीसरी आँख तो ये alertness बताती है ये सपना आपको जीवन में कुछ जरूरी बदलाव का संकेत दे सकता है सपने में शिवजी का डमरू देखना अगर डमरू देखते हैं तो इसकी ध्वनी किस चीज की प्रतीक है ये ध्वनी का प्रतीक है इसका सपना देखना आपके नीजी और पेशावर जीवन में कुछ बहुत ही अच्छा पॉजितिव बदलाव आ सकता है जो भी नया काम करेंगे उसमें निश्यती सफलता आपको मिलेगी सपने में अगर आपको साप दिखता है जिन भी लोगों को सपने में आप बहुत कॉमन बात ये सुनेंगे कि साप दिखता है इसका मतलब इन्हें धन मिलने वाला होता है अगर साप फन फैलाए वे हो तो आप उसके पीछे की ओर अगर देखते हैं तो आपके लिए शुफल देने वाला रहेगा आपके साथ नाग देखता का आशिवाद रहेगा सपना भी कमाल की चीज होती है कभी डरा जाता है कभी खुछ कर देता है लेकिन एक सवाल हमेशा आपके दिल में उठता होगा आखिर वो सपना रात में देखो वो सच होगा भी या नहीं आज आपको ये बताती हूँ कौन सा सपना सच होता है कौन सा सपना जूटा साबित होता है सोने से पहले तीन घंटे में देखा जाने वाला सपना एक साल में शुब या शुब फल देता है सोने के बाद से तीन से छे घंटे के बीच देखा गया सपना नौ महीने में शुब या शुब फल देता है इसी तरीके से सोने के बाद नौ से बारा घंटे के बीच देखा गया सपना तीन महीने में शुब या शुब फल देता है सोने के बारा घंटे बाद देखा गया सपना एक महीने में शुब या शुब फल देता है सुभा के वक्त देखा गया सपना जल्दी शुब फल देता है दिन निकलने के बाद देखा गया सपना पंदरा दिनों के अंदर ही फल देता है रात में तीन बजे से सुभा सूरज निकलने से पहले देखा गया सपना साथ दिन में रिजल्ड देता है आधी राग 12 बुजे की आसपस देखा गया सपना एक महीने में result देता है एक रात में एक से ज़णा सपने आएं तो आखरी में आए सपने का ही सही असर होता है रोग किस समय देखा गया सपना सच होता है ये तो मैंने आपको बता दिया लेकिन अब एक और बात बतानी बाकी है आखिर वो कौन सी तारीक है जो इस दिन देखा गया सपना सच होता है जो भी तारीक है मैं बता रही हूँ वो सब तितियां आपको पंचांग से पता चल जाएंगी तो जब भी आपको कोई सपना आए फटा-फट पंचांग देख लें या गूगल कर लें आपको पता चल जाएगा कि सपना फलित होगा भी या नहीं पूर्णिमा को देखे गए सपने का फल जरूर प्राप्त होता है इसी तरीके से शुकल पक्ष की सेकंड और थर्ड डेत को और क्रिशन पक्ष की एथ क्रिशन पक्ष यानि कि जब पूर्णिमा के बाद चंद्रमा घटता है क्रिशन पक्ष की अश्टमी यानि की एथ नाइंत को देखा गया सपना उल्टा फल देता यानि कि अच्छा दिखा तो बुरा होगा बुरा दिखा तो अच्छा होगा इसी तरह से शुकल पक्ष की प्रतिप्रदा और क्रिशन पक्ष की दृत्रिया यानि कि सेकंड डे को देखे गए सपने में देर से रिजल्स मिलते हैं इसी तरीके से शुकल पक्ष की चतुर्थी और पंचमी यानि की फोर्थ और फिफ्थ देखो देखेगा इस अपने का फल दो महीने से दो साल के अंदर-अंदर मिल जाता है आपके घर में ऐसे भगवान की मूर्तियां होंगी लेकिन क्या आपको पताें घर मियां रखने का भी एक वास्तु होता है आईए आपको बताती हूं बहुती संबहेदन चील होता है और इसी वज़त से घर के मंंदर में चोटा सा शिवलिंग रखना ही शुब होता है अन्य देवी देफताओं की मूर्तियां भी छोटे आकार की होनी चाहिए मैक्सिमम सिक्स इंचिस जादा बड़ी मूर्तियां बड़े मंदिरों के लिए ही अच्छी होती है घर में मंदिर ऐसी जगा पे बनाना चाहिए जहां दिन भर में कभी भी कुछ देर के सूर्य की रौष्णी जरूर पहुंचती हो जिन घरों में सूर्य की रौष्णी और ताजी हवा आती है उन घरों में कई दोश दूर हो जाते हैं सूर्य की रौष्णी से ही वातावरन की नेगेटिव एनरजी भी खत्म हो जाती है और वातावरन पॉजिटिव होने लगता करने के लिए दक्षन दिशा बैस्ट रहती है धर में दप्षं दिशा की दिबार पर जो लोग नहीं रहे हैं उनकी फोटो लगा सकते हैं लेकिन ये 스से मंद्र में नहीं रखनी फोटो मंदर में नहीं रखनी चाहिए पूजा के कमरे में पूजा से समबंदित चीजह रखनी चाहिए दूसरी Laden से बचनाचाहिए गहर के मंदर के आसपास टॉलिट विल्कुल नहीं होना चाहिए इसलिए ऐसे स्थान पर पूजा घर बनाएं जहां आसपास टॉलिट ना हो अगर किसी छोटे कमरे में पूजा घर बनाया गया है तो वह जगा खुली नहीं होनी चाहिए जहां आसानी से बैठा जा सके ऐसी जगा हो घर में मंदर तो हैं हर रोज सुभा और शाम पू जरूर जलाएं इससे वास्तू के कई दोश दूर होते हैं चलिए आस्ट्रो स्पेशल का वक्त आ गया है आपको वो जानगादी देती हूं जो मुझ से सीधा आप तक निकलती है क्या है वो जानिए आज आस्ट्रो स्पेशल पर क्योंकि शिवजी की बात हुई तो शिवजी की ही खास टेप आपको देती हूं आपके घर में वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट के बीच का जो एरिया है यह डिप्रेशन का एरिया है इस तरफ अगर आपका बिस्तर है आपका डाइनिंग टेबल ह यहां आप टीवी देखते हैं यहां आप जादा तर बैठते हैं तो डिप्रेशन की बिमारी से ग्रस्त आप होंगे ही वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट के बीच में अगर घर में किसी को भी डिप्रेशन है तो शिवजी का त्रिशूल जो की तीन गुड़ों को बैलंस करता है सत्व तामसिक और राजसिक गुण को बैलंस करता है इसलिए त्रिशूल जो है यह बैलंस का प्रतीख है त्रिशूल की फोटो या एक छोटा सा त्रिशूल चांदी का बनवाकर वेस्ट और नॉर्थ वेस्ट के बीच लगा लीजिए पॉइंटिंग अप इससे सकने अपने